गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम भाषा माधुरी में पाठ सोलह का अगला हिस्सा पढ़ेंगे। बबलू जी जिज्ञासु बड़े हैं, मन में अनगिन प्रश्न खड़े हैं। मैंने आपको बताया था कि बबलू जो है वो तीन साल का बच्चा है, लेकिन वह अकल से, अपने दिमाग से बिल्कुल भी छोटा नहीं है। वह अपने रिश्तेदारों से अनेक प्रकार के प्रश्न पूछते हैं जिनका जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाता है। बबलू जी जिज्ञासु बड़े हैं। बबलू यानी कि उसके मन में हर चीज़ को जानने की बहुत इच्छा है। मन में अनगिन प्रश्न खड़े हैं, उनके मन में अनेक प्रश्न हैं, अनगिनत प्रश्न हैं, जिन्हें काउंट करना बहुत मुश्किल है, जिनकी गिनती करना बहुत मुश्किल है। उलझन उनकी जाती बढ़ती, उनकी उलझन जो है वो बढ़ती जाती है। नई चीज़ अचरज से भरती, जब वो कोई नई चीज़ देखते हैं तो वो उन्हें आश्चर्य हो जाता है और उसके बारे में उनकी उलझनें बढ़ती जाती हैं, उनके बारे में प्रश्न पूछने में उनकी उलझनें बढ़ जाती हैं। साथी से, टीचर से पूछें, माँ पापा घर भर से पूछें। कभी वो अपने सवाल अपने दोस्तों से पूछते हैं, कभी अपने टीचर से पूछते हैं, कभी मम्मी पापा से पूछते हैं और कभी घर के और सदस्यों से पूछते हैं। उल्टे सीधे प्रश्न अनोखे, कुछ अटपटे कुछ चोखे। बबलू ऐसे प्रश्न पूछते हैं, इतने उल्टे सीधे प्रश्न पूछते हैं जिनका जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाता है, जो बहुत अद्भुत होते हैं, अटपटे होते हैं, जिनका जवाब देना बिल्कुल सर, बिल्कुल भी सरल नहीं होता। अगर सवाल टालना चाहें बबलू जी की उलझी राहें। अगर कोई सवाल टालना चाहता है तो बबलू जी फिर उनको उलझा देते हैं, फिर उन्हीं प्रश्नों में उलझा देते हैं। हर जिज्ञासा शांत करेंगे, उन्हें नहीं हम भ्रांत करेंगे। अब बबलू जी की हर जिज्ञासा को हम शांत करने की कोशिश करेंगे, हम उन्हें और भ्रमित नहीं करेंगे। उत्तर पा बबलू निहाल है, मन में फिर कोई सवाल है। जब किसी प्रश्न का उत्तर उन्हें मिल जाता है तो वो बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन अगले ही पल उनके मन में नया प्रश्न उत्पन्न हो जाता है, फिर वो उसके बारे में नए नए सवाल पूछने लग जाते हैं। तो बच्चों, आप यह कविता को ध्यान से पढ़कर उसे समझेंगे, फिर हम इसके शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर का कार्य करेंगे।